नमस्कार दोस्तों, मैं आपकी अपनी Dr. Archna Jain. चलिए जी, आ गया प्यार का महीना जिसे हम बोलते हैं फरवरी। तो 2024 फरवरी में क्या होने वाला है धनु राशि के बारे में जानते हैं। कैसी रहेगी आपकी पर्सनल लाइफ, आपका जॉब, आपकी बिजनेस, आपके फाइनेंसेस कैसे रहने वाले हैं, जानते हैं स्टूडेंट्स के बारे में और जानते हैं आज कुछ स्पेशल एडिशन जो बड़े बुजुर्ग जो रिटायर हो चुके हैं उनके बारे में, है ना। हम्म तो जी अगर हम बात करें तो बहुत सोच समझ के प्लानिंग करके चीज़ें आगे बढ़ाई जा रही हैं, है ना। और जब चीज़ें सोच समझ के आगे बढ़ाई जाती हैं तो ज़्यादा बेटर रहता है अपनी लाइफ में। वाह क्या बात है। तो इस बारी तो कुछ ऐसा होने वाला है कि आपकी लाइफ में आपको मिलने वाले हैं इस महीने कुछ फ्रूटफुल रिजल्ट, क्योंकि अब आपने अगर जॉब में हाथ डाला वहाँ पे भी आपकी तरक्की, बिजनेस में हाथ डालोगे वहाँ भी आपकी तरक्की, फाइनेंसेस आपके पास बहुत बढ़िया आ रहे हैं, कुछ नई डील्स आप साइन करने वाले हैं। आपका ओवरऑल सिचुएशन देखो ना, मैं तो पैसा ही पैसा है, मतलब अब आप इतना जगल करोगे कि इस पैसे को संभालें कैसे, इस तरह से, है ना। बात करते हैं हम लोग आपकी पर्सनल, अगर मैं फीलिंग्स की बात करूं, बड़े सेटिस्फाइड हैं, बहुत शांत है आपकी लाइफ और कुछ नई चीज़ें हैं जो आप प्लान अप कर रहे हो, चीज़ें कुछ नए स्टार्ट करने की सोच रहे हो। पार्टनरशिप में कोई काम मत करना, बस इस चीज़ का खास ख्याल रखना। आपके खुद के स्टार्स बहुत स्ट्रांग है तो आप हर चीज़ को सही तरीके से बैलेंस कर सकते हो। चीज़ों का खास ख्याल रखना है आपको कि आपने जितना पैसा आपके पास उस परमात्मा ने आपको दिया है उसका एक छोटा सा शुक्राना किसी भी टोकन ऑफ आप डोनेशन में आप एक गुप्त दान कीजिए, नहीं तो आप गाय को चारा ज़रूर दें, क्योंकि बुधवार को आप जितना देंगे, अब आप इस पैसे को मल्टीप्लाई करने की सोचते हैं, तो इस पैसे को अगर आपको और मल्टीप्लाई करना है तो उसका सबसे अच्छा साधन ये है कि आप बुधवार को गाय को चारा खिलाना शुरू कर दीजिए। बस ये एक उपाय आप कर दीजिए और देखिए आपकी लाइफ में कितनी बढ़िया आपका अब आने वाला स्टैंडर्ड आपका होने वाला है। पैसे की आपको कोई कमी नहीं होने वाली। स्टूडेंट्स बहुत चिल हैं क्योंकि आपने ऑलरेडी अपनी स्टडी पूरी कर ली है। कॉन्फिडेंस है आपको कि अब आप अपने जितने जिस टारगेट पे आप बैठे हो और आप सोच के बैठे हो वो आपको मिलेगा, तो वो परसेंटेज आपको कंफर्म मिलेगी। अगर आपको कहीं आपकी फैमिली कहीं आप हायर स्टडीज़ के लिए कहीं ना कहीं ऐसी जगह ढूंढ रहे हो, एक और ज़्यादा हाई लेवल पे पढ़ाई करने की बात कर रहे हो, पर मुझे लगता है अब आपके पेरेंट्स आपको और ज़्यादा पढ़ाई करने के लिए नहीं बोलेंगे, क्योंकि आपने जितना आपके अंदर कैलिबर है आपने शायद उससे ज़्यादा पढ़ाई कर ली है। तो वो चीज़ जो है आपके पेरेंट्स शायद हो सकता है ये बोले अब एक अगर आपकी एज एक शादी वाली है तो वो क्या बोलेंगे, नहीं बस करो, बहुत पढ़ लिया, अब आप आपका शादी का टाइम आ गया है। बट मुझे लगता नहीं है कि अब आप शादी के मोड में हैं, अभी आप और आगे पढ़ाई करके और अच्छे हाई लेवल पे जाना चाहते हैं। You want to be independent, और ऐसा इंडिपेंडेंट कि आपको कभी भी किसी से दस रुपये मांगने की ज़रूरत ना पड़े। Very very high and good regards to you कि आप इतने ही स्ट्रॉन्ग इस बात को सोचते हैं, क्योंकि आप बड़े खुददार टाइप के इंसान हैं। आप हमेशा ये सोचते हैं यार खुद की कमाई पे जो खर्च करने में मज़ा आता है ना, वो दूसरों के पैसों पे खर्च करने में मज़ा नहीं आता है, और ये बिल्कुल सच्चाई है। अगर ऐसा होता है ना तो आप इस काम को ज़रूर कर लीजिए, कोई घबराने वाली बात नहीं है। कुछ अगर बड़े बुजुर्ग जो लोग रिटायर हो गए, मुझे लगता है उनको भी घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। बहुत पैसा परमात्मा ने आपको दिया है, सेहत बख्शी है, सब कुछ बहुत अच्छा है, आपके पास प्यार है, इज्जत है, मान है, उसको ही ड्यू रिस्पेक्ट के साथ प्लीज़ अपनी लाइफ को एंजॉय कीजिए। आप सोचते हैं पैसा बचा लो, पैसा बचाने का कोई फ़ायदा नहीं है। हर चीज़ का एक समय होता है और अगर उस समय को हम सही तरीके से यूटिलाइज नहीं करें तो वो समय बीत जाता है। कहते हैं ना, अगर अपने पे खर्चा नहीं किया तो वो पैसा कोई ना कोई और ले जाता है। तो this is a time कि आप उस पैसे को अपने पे खर्च करें। अगर आपको कपड़ों का बहुत शौक है, मुझे ऐसा लगता है कि आपके पास बहुत ऐसे खुद खूबसूरत कपड़े हैं, ज्वेलरी है जिसे आपने काफ़ी समय से डाला नहीं होगा, तो अगर आप जेंट्स देख रहे हैं तो प्लीज़ अपने पुराने कपड़ों को जो बहुत एक्सपेंसिव है उनको अपने ऊपर रीट्राई कर लीजिए, उनको ऑल्टर करा लीजिए और उसको पहन के अगर कहीं आपको मौका मिले जाने का शादी पे या फंक्शन पे तो वो प्लीज़ करें, क्योंकि कहीं ना कहीं यह वीनस अटायर नज़र आ रहा है। कुछ चीज़ें हैं जो आपको बड़ी खास ख्याल रखने की ज़रूरत है कि अपना पहना हुआ कपड़ा आपने किसी को देना नहीं है, बस इस खा-, इस बात का खास ख्याल रखना। और अगर दे दो तो एक रुपया ज़रूर ले लेना, ठीक है, किसी ना किसी रूप में कुछ भी ले लेना, खाली नहीं देना। उससे भी बड़ी बात, मेरे को कहीं से भी आपका कोई डाउनफॉल नज़र नहीं आता। वर्ल्ड का कार्ड आ गया, एम्प्रेस का कार्ड आ गया, उसके बाद king of wands, king of pentacles और एस ऑफ पेंटिकल्स, जिसका मतलब क्या है कि आपकी लाइफ में ग्रोथ ही ग्रोथ है। मुझे लगता है आपकी जो सोच है ना वो बहुत सॉलिड है, क्योंकि क्वीन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है जो हमेशा एक, अ, you know यहाँ पे क्राउन डाल के रखती है, और एम्प्रेस भी हमेशा क्राउन डालती है, किंग भी हमेशा क्राउन डालता है, और वर्ल्ड में तो आपके ऊपर है ही है। और उसके बाद टू ऑफ पेंटिकल्स में एक वेवी, अ, बहुत बड़ी हैट है। This means आप जो भी प्लानिंग करते हो बहुत सॉलिड करते हो, बहुत अच्छी करते हो, और आपकी प्लानिंग इतनी ज़्यादा अच्छी होती है कि उस प्लानिंग से आपको और आपकी फैमिली को बहुत ही ज़बरदस्त फ्रूटफुल रिजल्ट मिलते हैं। तो अगर ऐसा कुछ कर रहे हैं तो करते रहिए। चलिए जानते हैं एडवाइस क्या है। वैसे तो आपके कार्ड इतने सुपर हॉट, इतने नाइस आए हैं, बट फिर भी जानने की ज़रूरत है कि आपको एडवाइस की और ज़रूरत क्या है। देखिए क्या, क्या कार्ड आया है। कार्ड क्या कहता है कि हर पल को जीना शुरू कर दो, है ना। और कई बार ऐसा होता है कि आप चाह के भी ना अपनी चीज़ों को एंजॉय नहीं करते हो। आप क्या करते हो कि अच्छा चलो देख लेंगे, बाद में घूमने चले जाएंगे। कई बार होता है ना कि आप लोगों के इनविटेशंस को भी कई बार आप इग्नोर करते हो, तो ऐसा मत कीजिए। ठीक है, you have everything by the grace of God. अगर सब कुछ है तो उससे उसको दूसरों के साथ मिल के इंजॉय करके, जो लोगों का इनवाइट्स आते हैं प्लीज़ उन पे जाके थोड़ा सा इंजॉय करना शुरू कीजिए। आपने अपने घर को एक हेवन बना रखा है और अगर नहीं बनाया है तो अब बारी है आपके घर को हेवन बनाने की। आपका हार्ट चक्रा बहुत अच्छा इंक्रीज होने वाला है। किसी की शादी में अगर डिले आ रहा था तो अब आपकी शादी का समय आने वाला है। शादी का सही समय है कि अगर किसी रिश्ते की वेट हो रही थी तो आपने उस रिश्ते को अब किसी हुक में लॉक कर लेना है, उस पार्टनर को अब आपने जाने नहीं देना, क्योंकि यहाँ पे आपकी फाउंडेशन फॉर्म होती नज़र आ रही है। और ये जो अचीवमेंट्स का टाइम है, जितनी प्रैक्टिस आपने पीछे करी है, now it's a time to get an achievements. तो देखिए उसके बाद आपकी लव लाइफ में क्या लिखा है। आपके लव कार्ड्स निकालने भी ज़रूरी हैं। तो लव कार्ड्स में आपके करंटली क्या लिखा है लव लाइफ में, तो जी लव लाइफ जैसे कि हम सब जानते हैं कि फेब का टाइम है और फेब में हम सब लोग जानते हैं कि वैलेंटाइंस डे आता है, तो क्या करना है, अपने प्यार का इजहार करना है, कुछ रेड फ्लैग्स का ध्यान रखना है। जो लोग आपको सही तरह से सर्व नहीं करते ना, उनको आपने पूछना नहीं है, ठीक है। तो जब आपको ऐसा कुछ लगे और आपको लगे कि आपको किसी पे डिपेंड होने की ज़रूरत है, तो मुझे लगता नहीं आपको किसी पे भी डिपेंड होने की ज़रूरत है, क्योंकि आप खुद अपनी चीज़ों के खुद जिम्मेदार हैं, ठीक है। आज तो आपने पैसा भी बना लिया, इज्जत मान भी कर ली, स्टूडेंट्स भी बहुत अच्छे हैं, बड़े लोगों का भी सब कुछ अच्छा है। तो ओवरऑल अगर मैं इस पूरे कार्ड्स के सिनेरियोज को देखूं तो ये तो बहुत अच्छा है। इस, इस राशि वालों के बारे में मेरे ख्याल से अभी तक की इस बार फरवरी की रीडिंग में अभी तक की सबसे अच्छी रीडिंग है ये। इतने परफेक्ट और इतने अच्छे कार्ड्स आए हैं। आपको अगर ऐसा लगता है कि आपकी लाइफ में आपको सुकून मिलता है सिर्फ आपके फाइनेंस और करियर में, तो ऐसा कुछ नहीं है। देखो इंसान कमाता क्यों है, वो कमाता ही इसलिए कि वो अपने ऊपर खर्चा कर सके, अपनी लाइफ में एंजॉय कर सके। तो जो भी आपका लव पार्टनर है प्लीज़ उस पर थोड़ा सा पैसा खर्च करना शुरू कर दीजिए, क्योंकि आपकी ज़िंदगी में कुछ ऐसी चीज़ें होने वाली हैं जो आपकी फैमिली इश्यूज जो पिछले हुए हैं वो हील अप हो रहे हैं। तो चीज़ें बहुत बेटर हो रही हैं, टाइम टू टाइम चीज़ें अच्छी हो रही हैं और बहुत अच्छा ऑलरेडी है और, और अच्छा होने वाला है। चलिए जानते हैं कि आज का स्पेशल एडिशन क्या है। आज का स्पेशल एडिशन ये है कि जितने भी लोग का लव अफेयर चल रहा है या कुछ लोग हैं जो जानना चाहते हैं कि उनके पार्टनर उनके बारे में क्या सोचते हैं, तो चलिए बात करते हैं आज कि आपके पार्टनर आपको क्या कहना चाहते हैं। बहुत सारे जेंडर्स होते हैं, ऑपोजिट जेंडर्स होते हैं, बट बहुत सारे लोग हैं जो जानते ही नहीं है कि पार्टनर क्या सोचता क्या है हमारे बारे में। तो चलिए जो आपसे मैच करे आप वही अपने साथ ले लीजिएगा। हम्म, I pray to God that I want you back, मतलब देख लो आपके लिए तो प्रेयर हो रही है।
You are out of my league, मतलब कुछ ना कुछ, या तो आपके अंदर एक ऐसा वो है कि वो चाह के भी आपके पास अप्रोच नहीं कर पा रहे हैं, ऐसा कुछ सिनेरियो क्रिएट हो रहा है, तो उसको थोड़ा क्रिएट मत होने दीजिए, थोड़ा सा गैप दे दीजिए, क्योंकि आपके लिए कुछ पोएम्स बोली जाती हैं, आपके लिए गाने सुने जाते हैं, आपकी मेमोरीज को चेरिश किया जाता है। I am jealous to see you with someone else, I can not share you. देखो अब इससे बड़ी तो कोई बात ही नहीं है। Your partner is in pain, है ना, आपकी जो भी पार्टनर है या पार्टनर है वो कहीं ना कहीं आ, एक पेन में है। I am in pain, I I <laughs> day dream about you. तो हर समय वो आपको सोचते हैं, आपके बारे में जानने की कोशिश करते हैं। I am hopeful that you will never come back to me, मतलब वो अब इस सोच में डूब चुके हैं। आई मिस योर डिग्निटी, मतलब मिसिंग एनर्जी है बहुत ज़्यादा। तो अगर ऐसा कुछ सीन है तो प्लीज़ इस चैप्टर को बहुत प्यारे से नोट पे ग्रैब करो और जितनी कन्फ्यूजन्स हैं, जितनी मिसअंडरस्टैंडिंग्स हैं, जितनी भी नेगेटिव चीज़ें जो आपकी रिलेशनशिप में कन्वर्ट हो चुकी हैं उसको ख़त्म कर दो। अगर आप चाहते हैं इस रिश्ते को वापस बनाना तो please go and grab it, और अगर कुछ नया बनाना चाहते हैं तो life is yours. So all the very best. उसके अलावा फिर भी कहीं पे आपको मेरी ज़रूरत हो तो नीचे दिए हुए अपॉइंटमेंट नंबर पे only WhatsApp message, no calls. And उसके अलावा फिर भी कोई कमेंट देना हो तो नीचे कमेंट देना ना भूलिए। Do like and subscribe our channel. मिलती रहूँगी बहुत जल्द अपनी नई वीडियोस के साथ। मैं आपकी अपनी डॉक्टर अर्चना।